अगर आप भी सोने और चांदी की खरीदारी करने वाले हो या सोने में निवेश करना चाते हो तो आपके लिए बड़ी खबर आ चुकी है सोने की खरीदारी करने से पहले इस खबर को पूरा अंत तक जान ले क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि सोना कब सस्ता होने वाला है, सोने की कीमतों में कितनी गिरावट आने वाली है सोने और चांदी की कीमतों में भारी उताव चड़ाव कई वजह से देखने को मिलता है ऐसे में अगर आप सोने में निवेश करते हो तो आपको काफी अच्छा फाइदा हो सकता है लेकिन उससे पहले सोने और चांदी के भाव पर नजर रखना बहुत ही जरूरी है उसके लिए आप हमारी वेबसाइट पर जाकर सोने और चांदी के ताजा भाव को जान सकते हो सोने का भाव कब सस्ता होगा यह जानने से पहले जान लेते हैं कि सोने की कीमतों पर भारी बदलाव क्यों आ रहा है इसके पीछे सबसे बड़ी वज़ा है अंतराश्य तनाव दुनिया में जब भी अंतराश्य अनिश्टा बनती है तो सोने और चांदी की कीमतों में भारी बदलाव आता है एकदम से सोने की कीमत में बड़ी तेजी देखने को मिलती है हालां कि यह तेजी कुछ ही समय के लिए होती है एक या दो दिन में फिर से इसमें गिरावट आ जाती है हाल ही में दो बड़े देशों के बीच में भारी तनाव देखने को मिला है जिसका सीधा असर सोने और चांदी की कीमतों पर पड़ा है सोने में अचानक से बड़ी तेजी देखने को मिल जाए लेकिन यह तेजी कुछ समय के लिए है जिस तरह पिछले साल देखने को मिला था उस तरह से इस बार भी सोने की कीमतों में बड़ी तेजी के बाद जबरदस्ट गिरावट आ सकती है ऐसे में अगर आप भी सोने और चांदी की खरीदारी करने वाले हो तो आपको थोड़ा रुक जाना चाहिए क्योंकि अभी सोने का भाव अंतराश्य तनाव और दिवाली पर सोने की मांग की वज़ह से बड़ रहा है लेकिंग साल 2024 से पहले सोने में गिरावट आ सकती है अगर आप भी सोना खरीदना चाहते हो तो निचे कमेंट करके जरूर बताए